हेलो अब्रीबैन वेल्कम टू मैं चैनल सोनी संदीसी किचेन और मैं हूँ प्रेंक और आज मैं आपनों के साथ सेर करने वाली हूँ आमला के मरब्बा बनाने की रेसिपी तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं है तो मैंने यहां पे 1kg आमला ले लिया है और यह आमला मेरा अपना फेड का ही तोड़ा हूँ पुलिकुल फ्रेस आमला है तो इसे आपको करना क्या है कि कुछ, इस तरह से कोई भी नोखीला इस तरह से यह कुछ से द guessing करना है और चारों टरब से कर लेना है इसको ऐसे ही है तो आप देख सकते हूं कि मैं इसे चारों टरब से कुछ बड़ा-बड़ा बना दिया है और वहुजिक अंदर करना विस इसका बीज है इसमें यह जो बिस में तो बेंग रख alcohol बीज में टक्राना चाहिए इस तरह से कर लेना है सबको तो आप देख सकते हो और उसके बाद मैंने इसे एक वाल में डाल दिया है और पानी डाल देंगे इसमें और पानी का जैसे मैंने पानी इसमें डाला तो आप देख सकते हो कि पानी का विल्कुल रंग हलका सा चेंज हो कई लोग करते क्या हैं इसे एक दो दिन के लिए पानी में करके छोड़ देते हैं तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है तो मैंने इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगाया है बस एक ही दिन में इसे बना कर रेडी कर दूँगी और इसे आप खा सकते हो और आप देखें इसका पानी कर रंग बिल्कुल चेंज हो गया है उसके बाद इसे पान से छे घंटा पानी में भिगो कर छोड़ दें तो सबको मैंने पानी में डाल दिया है और उसके बाद इसे पान से छे घंटा तक पानी में भिगो कर छोड़ देना है और उसके बाद इसे एक ढखकर छोड़ देना है आपको तो पान से छे घंटा हमारा हो चुका है अब एक बाद इसे चेक कर लेते हैं इसे में चान लूँगी, इसके बाद, तो मैंने एक वोल दे लिया है, बड़ा सा, उसके बाद इसे में सब को चान लूँगी, और इसे गर्म पानी करूँगी, और गर्म पानी में इसे दोना है आपको, तो पानी गर्म हो चुका है और उसके बाद पानी गर्म पानी से धोलना है आपको इसको और आप चाहो तो कराही में ही डिरेक्ली धो सकते हो तो मैंने ऐसा नहीं किया है क्योंकि मैंने इसे दूसरी वाल में डाल कर इसे धो रही हूँ तो मैंने यहाँ पर गरम पानी इसमें डाल दिया है इसमें मैंने यहाँ पर एक चमस एक चोटी चमस से मैंने चुना लिया है और चुना में कम से कम इसे 10 मिन रता किसे दोना है तो इस तरह से हाथ से आपको मसल मसल के दो लेना है चुना के साथ आप चाहोते इसे फिटखीरी से भी दो सकते हो बट फिटखीरी में होता क्या है कि बहुत टाइम लग जाता है और इसमें ज़्यादा टाइम लगता नहीं है तो आप देख सकते हो इसकी रंग कैसी चेंज हो रहा है थोड़ा सा और दस मिनट तक मैंने इसे छोड़ दिया है ज्यादा नहीं छोड़ा है दस मिनट तक आपको छोड़ना है और यह आप देख सकते हो कि कैसे इसका पुरा मतलब चुना से होता क्या है कि जितना भी इसका कैसा लफ होता है वो मतलब निकल जाता है इसलिए चुना से दोया जात पानी का तो मैं यहाँ पर दो लिया है दो झाल रवी धोया फिर चूना ड了吧ERS फिर पहल false तो इसमेड में कि सारा कैसलक पनी इसका निकल चुका है खरते नरा में किप्षण करना कै तो मैंने वमलोगिनштक आप सक दल्गा और जैसे पांी को हम दो क्रहाता हैsome और जैसे पानी हलकी सी गरम हो जाए तो आप इसमें चीनी एड़ कर देना तो मैंने यहाँ पर चीनी एड़ कर दिया है तो जैसे ही पानी में चीनी मेल्ट हो जाए तो साथ में ही आमलो को डाल देंगे तो सबको मैंने डाल दिया है और आज को बिल्कुल मेरियम फ्लेम पर रखेंगे तो यह गैस तो है नहीं चुला है तो मैंने फिर भी कोशिस किया है कि ज्यादा इसमें आज न लग पाए हलकी सी आज लग पाए ताकि यह धीरे धीरे अच्छी से पक पाए तो मैंने यहाँ पर चूला पर बनाया है क्योंकि मैं अभी फिलाल तो मैं अभी गाउं में आ रखी हूं अपने घर तो इसलिए मैं यहाँ पर चूला पर बना रही हूं और आप लोग को तो पता ही होगा कि चूला पर का खाना बहुत ही टेश्टी बनती है गैस ते और इसमें ज्यादा टाइम भी लगता है बनने में तो मैंने सोचा कि चलो चूला पर ही बनाती हूं तो आप देख सकते हो कि यह हलका हलका सा यह बड़ा हो गया है तो मैंने इसे ढख दिया है और ढख कर इसे छोड़ दिया था तो बीच-बीच में आपको देख लेना एक वार चेक करते रहना है तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से यह इसका रंग चेंज हो रहा है तो यह अभी बना नहीं है तो इसे फिर से मैं ढख दूंगी और ढख कर पकाऊंगी ताकि अच्छी तरह से यह पक जाए तो एक वर फिर से चेक कर लेंगे बीच-बीच में आपको चेक करते रहना है और धेमी आथ पकाना है इसे देखकर लग रहा है कि थोड़ा सा भी और पकेगा क्योंकि इसकी जो चाशनी है वो अभी बहुत ज़्यादा पतली है हलकी से गाड़ी और होगी और साथ में आमला भी हलकी से और मतलब पकेगा तो जब तक ये अच्छी से पक जाता है तब तक मैं इसकी कुछ फैदे आपको बता दूँ तो ये पेट के लिए बहुत ही फैदे मंद होता है अगर आपको कब जियत का बिमारी है तो आप एक कच्चा आमला रोजाना एक खालो तो ये आपको रोजाना कच्चा आमला नहीं मिल पा रहा है तो आप एक वर मार्केट से लेकर कुछ आमला बहुत जादा सुखा लो और सुखा कर एक कंटेनर में बन करके डाल दो और इसके बाद इसे आप थोड़ा थोड़ा खाते रहो डेली सुबक खाली पेट में खाते रहो तो देख रहे हूं तो अब देख सकते हो कि ये तो देख रहे हूं तो यह सा लग रहा है कि ये पक गया है तो ये बनकर विल्कुल रेडी हो चुका है अब इसे हम चूला से नीचे उतार देंगे उसके बाद इसे एक ग्लास की कंटेरन में आपको भरकर डाल देना है और जब इसकी चासनी ठंडी होगी तब डालना है आपको और इसे आप 10 से 15 दिनों तक खा सकते हो अगर आपके पास फ्रीज है तो आप इसे एक मैना तक भी खा सकते हो तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और एक बार इसे आप ज़रू ट्राइब करना ट्राइब करके मुझे क कॉमेट बॉक्स में बताना कि कैसी लगी मेरी आमले मरभा की रेसे पी और आप मेरे चैनल पर नहीं हो वीडियो को फेली बार देख रहे हो तो फ्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल का इकन भी दबा लेना इसे आने वाले वीडियो की नॉटिफ वीडियो में तब ते कि लिए भाय थैंक्स वर वाचिंग